हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके favourite YouTube channel AI journey Hindi में। कॉमिक बुक स्टोरी छोटे बच्चों या फिर आपके लिए भी एंटरटेनमेंट का एक अच्छा जरिया हो सकता है और आप एक अच्छे से कॉमिक बुक को सेल करके अच्छा खासा पैसा भी कमा सकते हैं। लेकिन एक अच्छा कॉमिक बुक क्रिएट करना one of the toughest job हो सकता है आपके लिए, क्योंकि पहले आपको इसके लिए स्टोरी क्रिएट करना होगा, उसके बाद हफ्तों तक अपने कैरेक्टर को स्केच करना होगा, फिर उन सबको एक अच्छे से डिजाइन में असेंबल करने के बाद कहीं जाकर आप एक कॉमिक बुक क्रिएट कर पाएंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं, इस AI के जमाने में आप खुद से मात्र कुछ क्लिक में ही एक अच्छा सा professional comic story book create कर सकते हैं। जानना चाहते हैं कैसे? तो बने रहे इस वीडियो के अंत तक दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले आपको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके इस वाले वेबसाइट पे आ जाना होगा जिसका नाम है comic ai. यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने स्टोरी के साथ स्टार्ट करना होगा, उसके बाद अपने कैरेक्टर को विजुअलाइज करना होगा, उसके बाद अपने टेम्पलेट को डिजाइन करना होगा और उसके बाद आप अपने स्टोरी को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो हमें यहाँ पे स्टार्ट फॉर फ्री पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है, create originals and create derivatives. Okay, तो हम क्रिएट ओरिजिनल पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे भी हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, एक स्टोरी मोड है और एक फ्री क्रिएटिविटी मोड है। ठीक है, तो हम स्टोरी मोड पे क्लिक करेंगे। तो हमें सबसे पहले चाहिए होगा अपने कॉमिक का टाइटल और उसके लिए स्टोरी। इसके लिए हम हेल्प लेंगे चैट जीपीटी का। यहाँ पे मैं लिखूंगा create me a comic strip about two friends. और आप देख सकते हैं कि चैट जीपीटी ने हमें एक अच्छा सा कॉमिक स्टोरी दे दिया है। इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और इसे हम यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे। ठीक है, और इसका टाइटल कॉपी करके हम इसे अपने टाइटल में पेस्ट कर देंगे। क्रिएटर में आप अपना नाम दे सकते हैं, मैं AI का दे देता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन है, जो कि अगर आपके पास किसी भी तरह का स्टोरी है, टेक्स्ट या पीडीएफ फॉर्मेट में ये सपोर्ट करता है, आप उस स्टोरी को यहाँ पे अपलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल मैं इस चैट जीपीटी वाले स्टोरी के साथ आगे बढ़ूंगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। और आप देख सकते हैं कि हमारे पहले कैरेक्टर का नेम मैक्स है, जिसको इसने अपने खुद से एनालाइज कर दिया है कि हमारा कैरेक्टर कैसा होगा। अगर आप इस कैरेक्टर में कुछ चेंजेस चाहते हैं, जैसे कि मैं ब्राउन हेयर कलर की जगह ब्लैक हेयर कलर कर दूंगा, ठीक है, और फिर से मैं रीजनरेट पे क्लिक कर दूंगा। आप देख सकते हैं कि हमारे कैरेक्टर का हेयर कलर ब्राउन से ब्लैक हो चुका है दोस्तों। ठीक है, अब हम चलेंगे अपने कैरेक्टर टू की तरफ जिसका नाम सैम है। इस कैरेक्टर में भी हम इसके चेंजेस को कर सकते हैं। यहाँ ब्राउन आइज की जगह मैं ब्लैक आइज कर दूंगा। ओके, और यहाँ रीजनरेट पे क्लिक कर दूंगा दोस्तों। और आप देख सकते हैं कि हमारे कैरेक्टर के आइज का कलर ब्लैक हो चुका है दोस्तों। ठीक है, फिर हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो हमारे पास दोनों कैरेक्टर यहाँ पे आ चुके हैं दोस्तों। और जिस भी कैरेक्टर का डायलॉग पहला है हम उसे सेलेक्ट करेंगे। तो हम पहले अपने स्टोरी में देख लेते हैं कि किस कैरेक्टर का डायलॉग पहला है। जैसा कि आप स्टोरी में देख सकते हैं दोस्तों कि मैक्स का डायलॉग पहला है, तो मैं मैक्स के कैरेक्टर को यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा।
और यहाँ पे एक्शन रेफरेंस में आप अपने कैरेक्टर के एक्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं इसे ये वाला सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद मैं जनरेट पे क्लिक कर दूंगा। आप यहाँ प्रॉम्प्ट में भी अपने कैरेक्टर के प्रॉम्प्ट या फिर लोकेशन को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा कैरेक्टर यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। आप यहाँ प्रो मोड में भी जा करके अपने कैरेक्टर के प्रेफरेंसेस को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक्शन डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, एक्साइटमेंट दे सकते हैं, प्रॉप्स, अगर आपको आपके स्टोरी के हिसाब से कोई प्रॉप्स चाहिए तो वो भी दे सकते हैं, एंड लोकेशन, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसी कैरेक्टर के साथ आगे बढ़ूंगा दोस्तों। एंड हमारा सेकंड कैरेक्टर है सैम, तो मैं यहाँ पे सैम को सेलेक्ट करूंगा अगेन। और फिर से अगर आपको अपने कैरेक्टर के लिए किसी भी एक्शन का नीड है तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके आप किसी भी इमेज का रेफरेंस एक्शन यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं ऐसे ही चलूँगा एंड जनरेट पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। हमारा दूसरा कैरेक्टर भी लोकेशन के साथ जनरेट हो चुका है दोस्तों। अब हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे पास पैनल्स आ गए हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ पे अपने टेम्पलेट को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपके पास तरह तरह के ऑप्शंस हैं। आपके पास टेम्पलेट के लिए फ्रेम्स में है, फोर ग्रिड के साथ है एंड सिक्स ग्रिड के साथ है, ठीक है। तो मैं फोर ग्रिड वाला फिलहाल कोई सेलेक्ट करूंगा, मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों। अब हम अपने कैरेक्टर को सेलेक्ट करेंगे। तो पहला डायलॉग था हमारे पास मैक्स का, तो मैं मैक्स को सेलेक्ट कर लूंगा और इसमें डाल दूंगा, ठीक है। एंड सेकेंड है हमारे पास सैम का, तो मैं सैम को डाल दूंगा, ठीक है। एंड फोर्थ है सैम का, तो मैं सैम को डाल दूंगा। इस आप अपने हिसाब से इसे बड़ा छोटा भी कर सकते हैं दोस्तों। अब बारी आती है हमारे डायलॉग्स की, लेकिन उससे पहले हम अपने कैरेक्टर के लिए बबल ऐड करेंगे कि कौन से कैरेक्टर के लिए हमें कौन सा बबल चाहिए डायलॉग्स के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसे यही वाला यूज़ करूँगा और इसे मैं इस कैरेक्टर के लिए यूज़ करूँगा दोस्तों। आप अपने हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं कि आपको कैसा चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आप डायलॉग में जा सकते हैं। पहला डायलॉग हमारा ये है, हम इसे बोल्ड कर लेंगे। इसी तरह से हम अपने सारे कैरेक्टर के लिए इसके बबल को ऐड कर लेंगे दोस्तों। फिलहाल मैं इसे एक ही पेज में रैप अप करूंगा दोस्तों। अगर आपको नीड है, आप अपने स्टोरी के हिसाब से जितने भी चाहे पेजेस आपको ज़रूरत पड़े आप उसे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहें तो इसे ट्विटर या डिस्कॉर्ड या टिकटॉक कहीं पे भी शेयर करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। और आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा कॉमिक बुक स्टोरी रेडी है। मैंने कैसे AI की हेल्प से बस कुछ ही क्लिक में अपने इस Comic Story Book को तैयार किया है। इस comic ai tool में साइन अप करने के लिए आपको एक Invitation Code की जरूरत पड़ेगी। वो Invitation Code भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसे कॉपी करके इस AI tool में पेस्ट कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। आप अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। और ऐसे ही AI से रिलेटेड अमेजिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल ai journey hindi को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। मिलेंगे हम फिर से किसी अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।